Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज के टाइम पे बहुत सारे Bike और Scooter में side stand cut off switch या side stand sensor को दिया जाता है। अब इन सेंसर का क्या काम है ये तो आपको अच्छी तरह से पहले से पता होगा, क्योंकि जब हमारी Bike का जो इंजन है वो स्टार्ट होता है और Bike गियर में होती है, उस टाइम पे स्टैंड को गिराते ही इंजन बंद हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ अगर पहले से स्टैंड गिरा हो, Bike गियर में हो, तो हम जितने भी कोशिश कर लेते हैं इंजन स्टार्ट नहीं होता है। अगर न्यूट्रल की बात कर ले तो इंजन स्टार्ट है और Bike अगर न्यूट्रल में है तो हम जितना मर्जी उतने बार स्टैंड सेंसर को गिराए उठाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, इंजन बंद नहीं होता है। अब फ्रेंड देखिए, आज के इस वीडियो में आपको दो चीज़ें बताऊंगा। पहला, ये जो सेंसर है, जो Cut-Off Switch है, वो किस तरह से और क्या काम करता है। फिर मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आप अपने Bike या Scooter के इंजन को बार बार जो स्टैंड है उससे गिराकर बंद करते हो तो उससे कोई नुकसान होता है कि नहीं होता, और क्या आपको ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये सब आगे इस वीडियो में आपको जानने को मिलने वाला है। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिसके बारे में आपको बताना चाहूंगा। Unacademy mechanical, electrical, electronics engineers के लिए कोर इंजीनियरिंग कोर्सेज लेकर आई है। इन कोर्सेज के हेल्प से आप अपने इंडस्ट्रियल स्किल सेट को इंप्रूव करके एक बेहतर कोर इंजीनियरिंग सेक्टर कंपनी में एक बेहतर प्रोफाइल पे एक बहुत ही अच्छा जॉब पा सकते हो। साथ ही Unacademy अभी एक स्पेशल क्लास लेकर आई है। इस क्लास की खास बात यह है कि इस क्लास में गेस्ट लेक्चर होंगे जो कि टॉप इंडस्ट्रियल एक्सपर्ट होंगे। ये एक्सपर्ट अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करेंगे, वो आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने करियर को फास्ट ट्रैक कर सकते हो। साथ ही आपको ये भी जानने को मिलेगा कि कैसे आप कोर इंजीनियरिंग सेक्टर में एक बेहतर जॉब को क्रैक कर सकते हो, और आपको ये भी जानने को मिलेगा कि इंजीनियर्स में किस तरह के इंडस्ट्रियल स्किल सेट की रिक्वायरमेंट होती है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो गेस्ट लेक्चर है वो टॉप इंडस्ट्रियल एक्सपर्ट होंगे, तो अभी आपको अपने स्क्रीन पे जिन भी कंपनीज का लोगो दिखाई दे रहा है, ये एक्सपर्ट इन्हीं किसी एक कंपनी से होने वाले हैं। ये एक सरप्राइज है और इनका नाम मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये आपको गेस करना और ये आपको मालूम चलेगा स्पेशल क्लास के दौरान। टाइमिंग के बारे में आपको बता दूं, स्पेशल क्लास जो होने वाला है वो होने वाला है सैटरडे को सेवन पी एम ऑनवर्ड्स और संडे को ट्वेल्व पी एम ऑनवर्ड्स। तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके पास है। सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इस स्पेशल क्लास के लिए आप जरूर से एनरोल कर ले। चलिए फ्रेंड्स, हम लोग टॉपिक पे वापस आते हैं। देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखिए, अलग Bike और अलग अलग Scooter में दो चीजें होती है। कुछ में side stand cut off switch होता है और कुछ में side stand sensor लगा हुआ होता है। दोनों अलग चीजें हैं। पहले हम लोग सेंसर की बात कर ले तो मोस्टली जो Bike या Scooter में ईसीयू यानी कि इंजन कंट्रोल यूनिट होता है, वहीं पे इस सेंसर को दिया जाता है। अब देखिए, सेंसर का काम क्या होता है? सेंसर का काम होता है कि जस्ट वो जो साइड स्टैंड है उसके पोजीशन को बताता है। किसे बताता है? ईसीयू यानी कि इंजन कंट्रोल यूनिट को। उसका सिग्नल भेजता है कि कब स्टैंड ऊपर उठा हुआ है और कब स्टैंड डाउन है। ये सेंसर बस ये काम करता है, ये डेटा भेजता है ईसीयू को। साथ ही ईसीयू को जो सेंसर है उसके हेल्प से ये भी डेटा मिलता है कि जो Bike है वो किस कंडीशन में है, यानी कि जो Bike है वो गियर में है या फिर न्यूट्रल में है।
ये भी डेटा मिलता है। और इन दोनों डेटा के हिसाब से जो है वो ईसीयू क्या करता है कि अगर इंजन स्टार्ट होता है, ठीक है, Bike गियर में होती है और जैसे ही सेंसर जो स्टैंड है उसे गिराया जाता है तो ईसीयू क्या काम करता है, ईसीयू जो इग्निशन कॉइल हमारे Bike या Scooter में यूज होता है उसका जो वायरिंग है, उसका जो ठीक है वायरिंग वगैरह है उसे ओपन कर देता है, यानी कि इग्निशन कॉइल में जो करंट आ रहा है वो करंट मिलना बंद हो जाता है। अब जैसे इग्निशन कॉइल को करंट मिलना बंद होगा तो होगा क्या, स्पार्क प्लग से स्पार्क यानी चिंगारी नहीं निकलेगा, और नहीं निकलेगा तो क्या होगा कि जो हमारा इंजन है वो बंद हो जाएगा, तुरंत बंद हो जाता है, ये काम हो जाता है। उसी टाइम में इसी एक और काम करता है कि जो हमारा स्टार्टर मोटर है उसका भी जो सर्किट है उसे ओपन कर देता है, उसे भी करंट नहीं मिलता है। तो उससे क्या होता है कि हम अगर इंजन को स्टार्ट करने की कोशिश करते रहते, स्टैंड गिरा हुआ है, Bike गियर में है, तो स्टार्ट भी नहीं होता है। तो ये काम हो जाता है सेंसर से। लेकिन बहुत सारे Bike या Scooter में सेंसर नहीं होता, वहां पे Cut-Off Switch होता है। और Cut-Off Switch क्या करता है कि जैसे ही हमारा स्टैंड गिरता है उस टाइम पे Bike अगर गियर में हो या इंजन चालू हो उस टाइम पे क्या हो जाता है, जस्ट ये हो जाता है कि जो इग्निशन कॉइल है उसको करंट मिलना बंद हो जाता है, स्पार्क प्लग से स्पार्क यानी चिंगारी नहीं निकलता है और इंजन बंद हो जाता है। तो दोनों इस तरह से काम करता है। लेकिन सवाल है कि क्या हमें बार बार स्टैंड को गिरा के इंजन को बंद करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? मैं आपको इसका सिंपल लॉजिक वाला जवाब देता हूं, ठीक है। देखिए, आप सबने अपने Bike या Scooter के जो किल स्विच है उसे जरूर से यूज किया होगा। इंजन जब स्टार्ट होता है और जैसे ही हम किल स्विच को ऑफ करते हैं तो इंजन तो बंद हो जाता है, लेकिन बाकी का जितना इलेक्ट्रिकल सिस्टम है, जो लाइटिंग वगैरह, जो हॉर्न है, वो सब काम करते रहता है। वहीं दूसरी तरफ इंजन को स्टार्ट करने के लिए ये जरूरी होता है कि हम किल स्विच को पहले ऑन कर ले, ये तो आपको अच्छी तरह से पता है। तो जिस तरह से जो किल स्विच है वो एक सेफ्टी स्विच होता है, उसी तरह से जो side stand sensor को दिया गया है वो सेफ्टी के लिहाज से दिया गया है, ताकि जो बहुत से लोग गलती क्या कर देते थे और बहुत बार एक्सीडेंट ऐसा हो जाता था, खास करके स्पीड ब्रेकर वगैरह में दिक्कत हो जाता था कि बहुत से लोग चलाते रहते थे और जो साइड स्टैंड है उसे गिरा के रखते थे, जिससे प्रॉब्लम हो जाता था, कॉर्नर में भी हो जाता था। इसलिए just as a safety switch इसे दिया गया है। और बार बार अगर आप side stand sensor से अपने Bike या Scooter को इंजन को बंद करते हो तो कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं, आप जितनी मर्जी उतनी बार कर सकते हो। जिस तरह से किल स्विच से करते हो उसी तरह से साइड स्टैंड से भी कर सकते हो। ये भी एक जस्ट सेफ्टी स्विच ही है। तो बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं या बहुत से लोग गलतफहमी फैलाते हैं कि भाई इससे मत बंद किया करो, इससे इंजन को नुकसान होता है। बिल्कुल नहीं, इंजन को नुकसान नहीं होता, आप इस बात का ख्याल रखें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.